जय हिंद नमो बुद्धाय, मैं Madhu Bauddh, आप देख रहे हैं Samta Awaaz TV. साथियों, हम उस देश में रहते हैं जहां लोगों की भावनाएं जरा जरा सी और बेकार की बातों पर आहत हो जाती है। जी हाँ, हमारे लोगों की भावनाएं मूवी में किस हीरोइन ने किस कलर के ड्रेस पहने इस पर आहत हो जाती है। एक नई मूवी आ रही है पठान, उस मूवी के गाने की शूटिंग में दीपिका पादुकोण ने भगवा रंग की एक ड्रेस पहनी है, उस ड्रेस को लेकर लोगों की भावनाएं आहत हो गई है। मैं कहती हूँ अब तक हमारे देश में जाने कितनी मूवी ऐसी बन चुकी है जिसमें शूटिंग के दौरान जाने कितने हीरोइनों ने, आर्टिस्टों ने भगवा रंग के ड्रेस पहने होंगे, तब आपकी भावना क्यों नहीं आहत हुई? अक्षय कुमार और कैटरीना कैफ है, कैटरीना कैफ ने भगवा रंग की साड़ी पहनी है, उस पर आपकी भावना क्यों नहीं आहत हुई? आपकी भावनाएं महज दो चार छह सालों से ही क्यों आहत होने लगी? इससे पहले तो आपकी भावना नहीं आहत होती थी जरा जरा से चीजों को लेकर, बेकार के मुद्दों को लेकर। जब भगवा रंग पहना हुआ है कोई मंदिर का पुजारी नौ साल की बच्ची के साथ रेप करता है, तब आपकी भावनाएं क्यों नहीं आहत होती? जब भगवा रंग पहने हुए युवाओं का एक समूह मंदिर में ही किसी महिला के साथ बलात्कार करता है, सामूहिक दुष्कर्म करता है, तब आपकी भावनाएं क्यों नहीं आहत होती? मैं कहती हूँ आप एक पढ़े लिखे युवा हैं, आपकी भावनाएं किस पर आहत होनी चाहिए, आपको किस मुद्दे पर चर्चा करने में अपने समय लगाना चाहिए, उन चीज़ों पर ध्यान देने की बजाय कोई एक व्यक्ति आपको भटकाने का प्रयास करता है, बेकार सा मुद्दा लाता है, आपके बीच में उड़ेल देता है और आप उस पर भेड़ चाल की तरह चले जाते हो और आपकी भावनाएं आहत हो जाती है। बेकार के मुद्दों पर चर्चा करते हो, समय गंवाते हो। मैं कहती हूँ आज़ादी के पचहत्तर साल के बाद भी आपके घर की बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है। आपकी भावनाएं क्यों नहीं आहत होती जब उनके साथ बलात्कार होते हैं, उनके साथ दुष्कर्म होता है, उनके ऊपर कमेंट कसे जाते हैं, आपकी भावनाएं क्यों नहीं आहत होती? जब खेलने कूदने की उम्र में इस देश के बच्चे मजदूरी करते हैं, भीख मांगते हैं सड़क पर, तब आपकी भावनाएं क्यों नहीं आहत होती? जब इस देश का अन्नदाता किसान आत्महत्या करता है, तब आपकी भावनाएं क्यों नहीं आहत होती? मैं कहती हूँ आप पढ़े लिखे हैं, आप शिक्षित हैं, आप बुद्धिजीवी हैं, आपकी प्राथमिक जरूरत होनी चाहिए आपकी शिक्षा, आपका रोजगार, जो आपके पास बिल्कुल नहीं है, उन चीज़ों को लेकर आपकी भावनाएं क्यों नहीं आहत होती? आप क्यों लोगों की बातों में आ जाते हो? आपको आपकी रियल एजुकेशन, आपकी जो रियल ज़रूरत है, जिसको आपकी, जिससे आपकी प्राथमिक ज़रूरत है, उससे आपको भटकाने का प्रयास किया जाता है और आप भटक जाते हो आसानी से, वो इसमें कामयाब हो जाते हैं और आप कहते हो कि हमारी भावनाएं आहत होती हैं। आपको पता भी नहीं कि आपके भविष्य के साथ कितना बड़ा खिलवाड़ हो रहा है, आपका भविष्य चौपट किया जा रहा है। आप इसके बारे में जरा सा भी चर्चा नहीं करते, जरा सा भी सोचते नहीं, और तब आपकी भावनाएं नहीं आहत होती। मैं कहती हूँ किसी भी राष्ट्र निर्माण में किसी भी जो देश का जो प्रत्येक व्यक्ति होता है उसकी जो प्राथमिक जरूरत होती है वो आज भी वो जरूरत पूरी नहीं हो पाई। इस चीज को लेकर आपकी भावनाएं क्यों नहीं आहत होती? आप उन मुद्दों को क्यों नहीं उठाते जो आपके हित में है, जो आपके भविष्य के लिए है, जिनकी, जिनसे आने वाली आपकी पीढ़ियां संवर जाएंगी। उन मुद्दों पर बात करने के बजाय आप उन लोगों की बातों में क्यों आ जाते हो जो महज अपने स्वार्थ के लिए आपको भटकाते हैं, अपने आप को प्रतिस्थापित करने का प्रयास करते हैं। आप उनकी बातों में क्यों चले जाते हो? उनके पास तो सब कुछ है ना।
अगर किसी के पास किसी चीज़ की कमी है तो वो आप हो। आज के युवा, उसके पास क्या है? उसकी शिक्षा भी नहीं है। और अगर वो थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा भी हुआ तो उसके पास रोज़गार नहीं है। कितना भी मेहनत करता है, फॉर्म डालता है और कहीं सिलेक्शन होता ही नहीं। अरे कमी तो आपके पास है, आप अपने मुद्दे को उठाओ ना, लोगों की बातों पे क्यों जाते हो? आपको मेरी बात बेशक समझ में आई हो या ना आई हो, पर मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इस पर विचार करेंगे कि आपके लिए ज़रूरी क्या है, आपको किन मुद्दों पर बात करना चाहिए। आपको उनकी बातों में नहीं जाना चाहिए जो आपको भटकाने का प्रयास करते हैं। अगर आपके अंदर तर्क करने की, सोचने समझने की जरा से भी क्षमता है। धन्यवाद। नमो बुद्धाय, जय भीम।